जय सनातन धर्म की। प्रिय दर्शकों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दर्शकों, मेरा एक वीडियो मैंने आप लोगों को जो पिछले बार दिया था युग परिवर्तन पर कि ये होकर रहेगा, महाविनाश की लीला होकर रहेगी, उसमें मैंने आपसे कहा था कि ये परिवर्तन कहाँ कहाँ होगा, किस तरह से होगा, इसके संदर्भ में भी मैं आपको वीडियो दूँगा। आज का वीडियो उसी पर है। दर्शकों, इस युग परिवर्तन के अंदर जो परिवर्तन होने जा रहा है ये हर क्षेत्र में होगा। राजनीतिक क्षेत्र में भी होगा, यानी 2024 के चुनाव राजनीतिक लोगों को मजबूर कर देंगे उन निर्णयों को लेने के लिए, या उनके निर्णयों से ऐसी परिस्थिति पैदा होगी जो भारत की जनता को यह समझने पर मजबूर कर देगी कि आखिर अब राजनीतिक लोगों को हमें लेना कैसे है। ये बहुत बड़ा परिवर्तन 2024 में राजनीति के अंदर होगा। आर्थिक तौर पर भी बहुत बड़ा परिवर्तन होगा। हम लोग अपने आदतों को सुधारने पर मजबूर होंगे। क्या सही है, क्या गलत है, हमारे पैसे का उपयोग कहाँ होना चाहिए, हमारी पैसों को लेकर के जो दौड़ है वो कितनी होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए, और जब पैसा मिल जाए तो उसका उपयोग कैसे होना चाहिए, अर्थव्यवस्था हमारी कैसी होनी चाहिए, हमें अपने घर की व्यवस्थाओं को, आर्थिक व्यवस्थाओं को कैसे मैनेज करना है, और सुख पैसे में है या कहीं और है, इन चीजों को समझने के लिए भी ये समय हमें बाध्य करेगा। परिवार के जो रिश्ते होते हैं हमारे, इन्हें हमें कैसे लेना चाहिए, वास्तव में हमारे अपने कौन हैं, हमें कैसे अपनों का सम्मान करना चाहिए, कैसे हमें अपने और पराये के बीच में भेद करना है, कौन हमारा अपना है, कौन हमारा पराया है, ये समझ हमें ये 2024 का समय, 25 का समय देकर जाएगा। उसके अलावा अध्यात्म के अंदर भी एक बहुत बड़ा परिवर्तन होगा। हम जिन मान्यताओं को लेकर आज तक चल रहे हैं, ऐसी विषम परिस्थिति में जब हम उन चीजों को अप्लाई कर रहे हैं तो हमें समाधान नहीं मिल रहा। फिर हमने इतनी लंबी जो यात्रा की है अध्यात्म की, ये हमारे किस काम की है? हमारी वर्तमान समस्याओं का समाधान क्या अध्यात्म में है? क्या ईश्वर हमारी सुन रहा है? या ईश्वर जो हमें कह रहा है, क्या हमें वो समझ आ रहा है? जिन्हें हम अपना अपना धर्म गुरु मानकर बैठे हैं, क्या वो हमारी इन परिस्थितियों को समझ पा रहे हैं? क्या उनके पास हमारी इन परिस्थितियों से बाहर निकलने का समाधान है? भविष्य में चीजें कैसे काम करेगी, कैसे हमारा मनोबल टिका रहेगा, कैसे हम इस संसार को समझ पाएँगे, अपने आप को बचा पाएँगे, अपने संसाधनों को बचा पाएँगे, अपनी जिंदगी को बेहतर चला पाएँगे, अपने परिवार को देख पाएँगे, क्या इसका कोई रास्ता किसी के पास है?
क्या कोई हमें इस विषम परिस्थितियों में समाधान देगा? इस अग्नि परीक्षा पर भी आप धर्म के अंदर जो बड़े-बड़े लोग बैठे हैं, धर्म अनुयायी हैं, आप इनको परखने का काम करेंगे और ये बहुत बड़ा काम 2024-25 में होगा। इसीलिए आध्यात्मिक रास्ते पर चलने वाले लोग, दुनिया को रास्ता दिखाने वाले लोग, अपने अपने दावे करने वाले लोग, स्वयं को कल्कि अवतार मानने वाले लोग, स्वयं को गुरु परमेश्वर एको जान मानने वाले लोग, गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वरा गुरु साक्षात पर ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः, अब उन्हें उस कसौटी पर अपने आप को खरा उतारना पड़ेगा। अगर वो ऐसा नहीं कर पाए तो यहाँ दूध का दूध और पानी का पानी भी जरूर होगा। तो बहुत बड़ी आध्यात्मिक परीक्षा, और ये परीक्षा केवल हिंदू धर्म में नहीं होगी, ये हर धर्म में होगी, ये इस्लाम के अंदर भी होगी, ये ईसाइयत में भी होगी, ये जैन में भी होगी, ये बौद्ध में भी होगी, ये सिखों में भी होगी, ये हर जगह परीक्षा होगी। क्योंकि अगर समस्या है और उसका समाधान कहा गया कि हमारे धर्मशास्त्रों में है, तो फिर वो समाधान हमारे सामने है क्यों नहीं? हमारी परेशानियाँ कम क्यों नहीं हो रही? और इतना कुछ धर्म कर्म होने के बाद भी आज पूरी दुनिया लड़ने पर मरने पर उतारू क्यों हो गई है? ये बहुत बड़ा प्रश्न है जिसका उत्तर आध्यात्मिक गुरुओं को देना पड़ेगा। इसीलिए आध्यात्म के अंदर भी एक बहुत बड़ा परिवर्तन होकर रहेगा। हमारी शिक्षा प्रणाली के अंदर भी परिवर्तन होगा कि जो शिक्षा हम ले रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमें मानसिक तौर पर गुलाम बनाया गया हो किसी कार्य को करने के लिए, और अब जब उन्हें हमारी जरूरत नहीं रह गई है तो हमें निकाल फेंका जा रहा है। और आज हम ऐसी जगह पर आकर खड़े हैं कि हम एक कार्य करने में तो सक्षम, एक विशेष कार्य को करने में तो, लेकिन जिंदगी कैसे जीनी है इसका तो हमें पता ही नहीं है। आज हम उस जगह पर खड़े हैं जहां ना हमारे पास में सामाजिक जीवन है, और जिस पैसे के बल पर हमने अपना जीवन यापन किया था, उस मंजिल को प्राप्त किया था, उन पोजीशन को प्राप्त किया था, वो पोजीशन आज हमारे पास है नहीं। अब हम जाएँ तो कहाँ जाएँ? ऐसे में युवाओं को भी अपना दृष्टिकोण बदलना पड़ेगा। यानी परिवर्तन तो होगा, हर जगह पर होगा, बहुत बड़े लेवल पर होगा, और एक नई व्यवस्था का जन्म भी इसके बाद होगा। और इन सब के अंदर जो हमें मार्गदर्शन देगा, हमारी समस्याओं का समाधान देगा, हमारे शास्त्रों का सत्य हमारे सामने रखेगा, और वही युग पुरुष आने वाले समय में हमारा नेतृत्व करेगा।
इसीलिए दर्शकों, आने वाला समय युग परिवर्तन का है। युग परिवर्तन तो होकर रहेगा और इस युग परिवर्तन में जहां जहां ये परिवर्तन हो रहे हैं, मैंने उन सब के बारे में आपको बता दिया। हमारी शिक्षा में, हमारी सामाजिक व्यवस्था में, हमारी आर्थिक व्यवस्था में, हमारे आध्यात्मिक मान्यताओं में हर जगह पर ये परिवर्तन होगा और ये परिवर्तन होगा ही होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, थाउजेंड परसेंट होगा और 2027 से पहले पहले ये परिवर्तन हो चुका होगा। इसलिए दर्शकों, आने वाले समय के इस विकराल रूप को पहचानिए और ये समझिए कि इस सारे सिनेरियो के अंदर एकमात्र रास्ता हमारे पास यही है कि हम सनातन को समझें, सनातन को पकड़ें और सनातन के आधार पर अपने जीवन के कर्मों को निर्धारित करें। केवल यही एकमात्र विकल्प पूरी दुनिया के लिए शेष है और इसीलिए यहां पर तीन चीजों को हमें ध्यान जरूर रखना पड़ेगा। हमारा धर्म सनातन है, हमारी जाति मनुष्य है और हमारी पहचान आत्मा है। ये तीन चीजें ही आपको ध्यान रखनी है। इन तीन चीजों के अलावा ना हमारा वजूद है, ना हमारा अस्तित्व है, ना हमारी पहचान है और ना ही हमारी कोई मंजिल है। इसीलिए जीवन में एक सूत्र बांध लीजिए कि आपका धर्म सनातन है, आपकी जाति मनुष्य है और आपकी पहचान आत्मा है। इसके अतिरिक्त इस संसार में ना कुछ था, ना कुछ है और ना कुछ होगा। ये बाकी सारी चीजें इस सबसे रिलेट करती है, इन सबसे जुड़ी हुई है और जब तक इनसे जुड़ी हुई रहेगी, इन तीनों चीजों से जुड़ी हुई रहेगी, हम अनंत काल तक इस संसार के अंदर इस मानव धर्म को पनपता हुआ देखेंगे। और जब जब इस चीजों की हानि होगी तब तक विनाश लीला जरूर होगी। और मेरी ये बात अगर आपको समझ नहीं आई है तो धर्म को विज्ञान के आधार पर मेरी इन बातों को प्रमाणित करने की क्षमता मेरे अंदर है। आप कहेंगे जहां जिस जगह पर जितने लोगों के सामने इस बात को कैसे वैज्ञानिक तरीके से प्रूव करना है, मैं उपस्थित रहूंगा। अगर आपको मेरी बात केवल फिलॉसफी लग रही है तो ध्यान रखिए, ये फिलॉसफी नहीं है, ये वैज्ञानिक आधार पर प्रमाणित सूत्र है, जिस सूत्र को आप जब चाहोगे, जहां चाहोगे, जिस तरीके से चाहोगे, मैं आपके सामने रखूंगा जरूर। उम्मीद करता हूं दर्शकों, मेरा वीडियो आपको जरूर समझ में आया होगा, पसंद भी आया होगा। अगले वीडियो में आपसे फिर भेंट होगी, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय सनातन धर्म की।